असलाम उलेकुम आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं लखनव में टीले वाली मस्जिद अब आप कहेंगे यार अभी तक तो तुमने हिस्टोरिकल मॉनुमेंट्स, पार्क, बाजार दिखाए अब मस्जिद क्यों दिखा रहो? ये कोई महले की आम मस्जिद नहीं है ये लखनों की प्रिसिद मस्जिद है, यहां पर टूरिस्ट भी आते हैं इसके अलावा इद के जिद, यहां पर इदगा के बाद सबसे जादा नमाजी आते हैं और अलवीदा जुमे में तो सबसे जादा नमाजी यहीं आते हैं इसलिए हम आपको ये मस्जिद दिखा रहें, ये बात आपके समझ में आने चाहिए, क्योंकि आपके पास जो दिमाग है, वो आपके पैदा होने की खुशी में आपके माबाप को गिफ्ट नहीं किया गया है, बलकि वो इसलिए दिया गया है ताकि आप जिन्दी की जीने में उसे यूज कर सकें, ना कि अपने टकले में लेके उसको सजा, वैराल वैसे तो हमारा पुरा शरीर ही एक अवार्ड है, लेकिन ये आपको बात तभी समझ में आएगी, जब आप शरीर में सबसे उपर, खोपड़ी के अंदर मौजूद बुद्धी का इस्तिमाल करें, फिर यहां से वजू करके हम चलते हैं अंदर, देखे वैसे तो हम जा रहे थे, गौतम बुद्ध पार का विलॉग बनाने, लेकिन असिर का वक्त हो गया तो हम यहां नमास पढ़ने आए, तो हमारे दिमाग में थैयाल आया, कि उन आपको पहले टीली वाली मस्जिद दिखा दे तो हमने यह व्लॉग बनाया, वैसे मस्जिद अबादत की जगाँ है, जब आप मस्जिद आएं तो नमास पढ़ें, अगर नमास का वक्त हुआ है तो नमास पढ़ें, या दो रकार नमास नफिल पढ़ें, क्योंकि यह अबादत की जगाँ है, तो नमास जरूर पढ़ें, यह मस्जिद के पाथ एक मजार है और इसके लाद यह पक्कापुल है और यह है गेट जहां से हम आए हैं और अब हम चड़े हैं और आके आपको दिखाते हैं और यह हम उपर आ चुके हैं और यहां पर जब आप सीड़ियों से चड़ेंगे तो आप देखेंगे सामने मस्जिदि her, मस्जिद के लेफ्ट हेंड साइट पर आप सामने ये मैदान देख रहें, यहांपर शादी वगएरा भी होती है तो ये मैदान आपको दिया जाता है जब कोई शादी करता है, सामने आप देख रहें माम बारा है ये मस्जिद है और इसके लावा ये सीन भी आप देखें तो अब हम चलते हैं मस्जिद के अंदर ये हम सीड़ियों से यहाँ पर चड़ते हुए जा रहे हैं मस्जिद के अंदर और यहाँ पर ये उपर आ चुके हैं और अब इसके अंदर का ये इस तरह से ये मस्जिद है ये सबसे अंदर है मस्जिद के अंदर वाला हिस्सा है और काफी बड़ा हिस्सा है एक जब सफ होती है वो काफी लंबी होती है बाकी जब भीड हो जाती है जादा लोग आते हैं तादात में तो फिर आपको पता है ये बड़ी जो हम चल करके आए हैं वहां तक भी नमाज होती है तो ये मस्जिद के अंदर का इस्टा था अब हम चलते हैं मस्जिद के बाहर देखें यहां पर अब वीडियो को स्लो करके हम आपको कुछ समझाने की कोशिश करते हैं वो ये कि जैसे अभी हमने नीचे एक सीन देखा था उसको हम मिसाल देकर आपको समझाने की कोशिश करते हैं वो ये कि जैसे हम किसी अंधेरे रास्ते में ऐसा अंधेरा कि हम में कुछ भी आगे दिखनी रहा हम चल नहीं सकते हमारे पास टॉर्च है और हमें उसके बारे में से हमने रट रखाए कि इसमें रोशनी होती है टॉर्च में रोशनी होती है लेकिन ना तो हमें ये पता है कि ये रोशनी होती क्या चीज़ है और ना हमें ये पता है कि इस टॉर्च को आन करके कैसे रोशनी को यूज़ कर सकते है इस वज़े से टॉर्च होने के बावजूद भी हम उस राक्ते में खड़े रहेंगे क्योंकि वो टॉर्च हमारे पाथ जरूरे पर वो हम यूज नहीं कर सकते इसी तरह हमारे घरों में कुरान मौजूद है जो की हिदायत है हमें जिन्दगी आसानी से जी सकते है हम क्यों आए हैं वो हमारे क्या मकसद है दुनिया में यह सब हम जान सकते हैं तो यह हमारे अंदर तलब होनी चाहिए कुरान को सीखने की और हम दुआ करें कि अल्ला हम सब को हिदायत दे और हम सब सीख सके और सही तरह से इसलाम फॉलो कर सके अब हम यहाँ से फिट से वीडियो को स्पीड इसकी तेज करते हैं और आपको दिखाते हैं आगे इसके अंदर क्या है तो हम आगे चलते यहां पर देखिए एक तो हमने वजो खाना आपको दिखाया था उसके अलावा ये जो रास्ता है ये भी उधर साइड से रास्ता आएंगे तो अगर जैसे वहाँ पर पानी नहीं है तो अंदर आके उधर वजू कर सकते हैं और ये नीचे का सीने हम उपर खड़े हैं ऐसा कुछ नजारा होता है उपर से ये बगल में नदी है और ये है मस्जिद अब हम आपको ले चलते हैं मस्जिद के पीछे ये सामने मैदान हैं और हम यहां से FMOO नूचे उतर कर यहां से इधर मैदान के तरफ आएंगे यहां पर ये मейदान है जो हमने आपको बताया था है यहां शादी बग boli होती है इसके अलावा ये जो पीछे रास्ता है यहां से जाएंगे तो इमामबाड़ा कैसा दिखता है यहाँ पर वो भी हम आपको दिखा देंगे और इमामबाड़े का वीडियो आएगा कई जहाँ पर आपको हम वैसे इमामबाड़ा दिखा जिका जैसे निमू पार्क में भी हमने आपको दिखाया था तो आएगा वो भी वीडियो आएगा इसके अलावा अब हम चलते हैं यहां से हमने मेदान दिखा है यह सामने इमाम बाड़ा है और इसके और पीछे अभी हम चलेंगे और वहां से आपको दिखाते हैं कि वो कैसे दिखता है और क्या नजारा होता है तो हम उधर सीधे चल रहे हैं और आप सामने देख भी सकते किस तरह का नजार आए है और कि Teummy खूवशूरत दिख रहा है और यह पीछे से बैक साइट से मस्जग है यह हम आ चुके हैं पीछे और यह पीछे वाला रास्ता मस्जग का पिछा है और यहां पर से कुछ इस तरह से दिखता है इमामबाला यह मेरे पीछे इमामबाला अब आप सोच तो रहे होंगे कि यार इतना इमामबाला दिखा रहे है इमामबाले का वीडियो नहीं आया आएगा वीडियो इमामबाले का भी आप देखते रहेजिए अभी तक हमने लगभाग मारजा की सारी चीजे कबर क्योंकि जो इमाम बाले वाला जिस रोट पर हेटेज जोन कहलाता है और ये टीले वाली मस्जिद के साथ हमने उसकी लगभाग सारी चीजे कबर कर दी है नीमू पार से लेके सतकंडा तक घंटा ग यहां से घंटा घर भी दिखरा यह है घंटा घर यह है यहां से भी आपको दिखा दिया टीले वाली मस्चिद हर तरफ ते यह है रूमी गेट यह रूमी गेट है और इसके यह पार्क है उसके पास अरी हम थोड़ा सा बैक साइट पर और आ गया गये हैं तो यहां से भी हम आप देख सकते हैं यह मस्चिद एकदम यह लास्ट है यह बैक है एकदम तो यहां पर भी हमने आपको दिखा दिया है और यहां से भी आप देख सकते हैं इमाम बाड़ा और आगे ये रास्ता अब जाता है गेट की तरफ तो अब हम इस रास्ते से चल पड़े हैं ये मैदान है एक बाद दुबारा से आप देखें क्या बहतरीन सीन लगता है देखने में कितना खुमसूरत लग रहा है तो इस रास्ते पर अब सीधे जाना है खाफी लंबा रास्ता है जा करके हम नीचे आएंगे इस तरफ से सीड़ियां उतरेंगे और क्योंकि आपको हमने पहले बताया था कि हम आए थे गौतम बुद पार का विलॉग बनाने पर असर की नमास का टाइम हुआ तो हम यहां चले आए नमास बढ़ने तो आपको यह विलॉग इखा दिया यहनी कि इसका मतलब यह की जो नेक्ष्ट विलॉग है वो गौतम बुद पार का है तो वो जैसे ही विलॉग आएगा तो हम उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल लेंगे इस वीडियो के या एंड स्क्रीन में भी वो शो करेगा तो वो जल्द ही आएगा और अभी तक हम काम्याब हुए हैं यह दस्वा दिन है लगाता दस दिन तक वीडियो डाले में यह ती तीले वाली मस्जिद उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा चैनल को सबस्क्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और मिलते हैं जल्दी इंशालला अगले व्लाग में